Hello guys, welcome to Study Wise. हमने जो FIA का जो Maths portion कर रहे थे उसमें हमने पढ़ा कि किस तरह से हम जो है डेसिमल्स को add, subtract, मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं। आज हम पढ़ेंगे कि किस तरह से हम जो है Fractions को add और subtract करते हैं। अच्छा, Fractions को add और subtract करने के दो तरीके हैं। एक तरीका तो जो है वो जो हम स्कूल में करते हैं, जो कन्वेंशनल मेथड है कि सबसे पहले LCM लें, फिर उसको उसको डिवाइड करें, मल्टीप्लाई करें, प्रोसेस लंबा हो जाता है। दूसरा तरीका जो है उसमें हमें LCM की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही ईजी है, तो हम वही तरीके से जो है आगे बढ़ेंगे, वही तरीका करेंगे हम। तो पहला क्वेश्चन करते हैं। इस तरह के जब क्वेश्चन आएंगे तो इसमें सबसे पहले आप लोगों को जो पहला स्टेप है या पहला ट्रिक है ये करना है कि जो इस टू है इसको इन दोनों पे मल्टीप्लाई करना है और इस फाइव को इन दोनों पे मल्टीप्लाई करना है। किस तरह से मैं अभी करके दिखाता हूँ। सिंपल हमने क्या कर दिया, जो जे डिनोमिनेटर था इसको इन दोनों पे मल्टीप्लाई कर दिया और जो जे फाइव था इसको हमने इन दोनों पे मल्टीप्लाई कर दिया। अब सिंपल मल्टीप्लिकेशन करेंगे। अब जो दूसरा ट्रिक ये है कि हमेशा जब आप इस तरह करेंगे तो डिनोमिनेटर में हमेशा हमारे पास क्या हो जाएगा, दस या मतलब जो भी आएगा सेम आएंगे, इस तरफ भी सेम आएगा, उस तरफ भी सेम आएगा। अब हमें फिर क्या करना है, तीसरा स्टेप ये उठाना है कि इन दोनों को गए अपॉन का साइन लगा के दस नीचे लिखना है या जो भी आएगा, मतलब दो आएंगे सेम सेम आएंगे, उनमें से किसी एक को उठाना है, ऊपर वाले जो है उनको सिंपल लिख देना है इस तरह से। अभी दूसरा क्वेश्चन जब करते हैं तो आप लोगों को और अच्छे से समझ आ जाएगा। पहला तरीका क्या रही है कि वही डिनोमिनेटर को यहाँ पे इस दोनों पे मल्टीप्लाई करना है और इस डिनोमिनेटर को उस दोनों पे मल्टीप्लाई करना है। अब मल्टीप्लाई करते हैं। देखें मैंने आप लोगों को कहा था कि जो भी आएगा आएगा सेम, और फिर हमें क्या करना है, एक अपॉन लगा देना है और इन दोनों में से किसी एक को लिखना है। 24 है, दोनों 24 हैं, किसी एक 24 को लिखना है, दोनों को नहीं। लिख लिया। अब ऊपर वालों को सिंपल वैसे ही लिखना है, 16 प्लस 18।
अब सॉल्व करते हैं। अब नोट करें यहाँ पे इसको ऐसे नहीं छोड़ देना है, अगर ये आगे सॉल्व हो रहा है तो उसको सॉल्व करें। जैसे ये नहीं हो रहा था, कोई मतलब कॉमन फैक्टर इनको सॉल्व नहीं करा था, हमने वहीं पे छोड़ दिया, लेकिन यहाँ पे टू जो है वो दोनों को जो है सॉल्व करता है। सेवनटीन टू ज़ार thirty four and twenty four ज़ार ट्वेल्व टू ज़ार ट्वेंटी फोर, इस तरह से। अब सवाल आता है कि भाई अगर क्या हो कि एलसीएम में एक ही हो फिर हम क्या करें। जैसे यहाँ पे तो हम जो रूल बना रहे हैं कि दो है ना, इसको इस पे उसको उस पे, लेकिन अगर हमारे पास एक ही एलसीएम हो दूसरा सिंपल हो, एक फ्रैक्शन में हो दूसरा सिंपल हो, तो इसका तरीकाकार क्या है? इसका तरीकाकार ये है कि सबसे पहले जो है ना इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक, जो भी आंसर आ गया ऊपर वाला के साथ प्लस करना है। जैसे यहाँ पे करते हैं पाँच छः तीस, तीस प्लस तीन तैंतीस, और जो नीचे वाला है वो ऐसे ही आएगा। एलसीएम को जो हमने बाइकाट कर दिया है बिल्कुल इसी तरह। कैसे, फिर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ कि अगर एक हो तो फिर क्या करना है, फाइव को जो है मल्टीप्लाई करें सिक्स पे, या जो भी आएगा आंसर, जो भी मतलब यहाँ पे लिखा होगा फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फिर ऊपर वाले के साथ ऐड करना है, thirty plus three is equal to thirty three और फाइव अपनी जगह पे। अब ये जो है एडिशन का है, सब्ट्रैक्शन बिल्कुल सेम है, जो हमने प्रोसेस किया वो सारा एडिशन सब्ट्रैक्शन का सेम है। यहाँ पे सिर्फ क्या करना है, यहाँ पे जो साइन है वो चेंज हो जाएगा, सिर्फ चेंजेस यहाँ पे आ जाएंगी। सिक्सटीन माइनस फिफ्टीन यहाँ पे हो जाएगा वन ओवर टेन। यहाँ पे बिल्कुल वैसी तरह साइन चेंज हो जाएगा, सिर्फ यहाँ पे फर्क आ गई, सिक्सटीन माइनस ये minus two divided by twenty four या जो भी आएगा इस तरह से। तो यहाँ पे अगर करेंगे तो यहाँ पे सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, फिर थर्टी से तीन जो है ऐड नहीं करेंगे बल्कि माइनस करेंगे, thirty minus three equal to twenty seven divided by five. इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होते हैं और बहुत ही ईजी तरीका है ये। आप लोगों को फिर भी अगर कोई समझ नहीं आ रहा है तो कमेंट में मुझे बता दीजिए। Thank you.